Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Go Agro. So friends, आज के लेक्चर का सब्जेक्ट है Livestock Production and Management और आज के लेक्चर के टॉपिक्स हैं Feeding and Management. इसमें हम सीखेंगे कि एनिमल्स की Feeding हैबिट कैसी होनी चाहिए और उनकी केयर कैसे करनी चाहिए। और इससे पहले मैंने इंडाइजीनस और एग्जॉटिक ब्रीड्स का लेक्चर लिया था, इसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And you can also join my Telegram group for more such updates, इसका लिंक भी आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So let's start our lecture. The very first topic is care and management of calf. जैसा कि हम जानते हैं, डेयरी फार्म का फ्यूचर और प्रोग्रेस काफ्स पर डिपेंड करता है, इसीलिए उनकी Feeding और मैनेजमेंट प्रॉपर होना चाहिए। ऐसा कहा जाता है कि good animals are raised not purchased. Calves की Feeding and Management प्रॉपर होना चाहिए ताकि वो एक हेल्दी स्पीशीज़ को बर्थ दे सके, क्योंकि अगर एनिमल्स की Feeding और मैनेजमेंट सही नहीं होगा तो वो कमज़ोर हो जाएंगे और न्यू जनरेशन भी वीक पैदा होगी। The next topic is early management, means calf के बर्थ के बाद उसकी केयर कैसे करनी चाहिए समझते हैं। फर्स्ट पॉइंट है कि जैसे ही काउ बर्थ देती है तब काफ के माउथ और नोज पर म्यूकस होता है। म्यूकस एक सेमी फ्लूइड लिक्विड होता है जिसे नॉर्मली काउ चाट कर साफ कर देती है, जिसकी वजह से काफ की स्किन साफ हो जाती है और उसकी breathing and blood circulation normal हो जाता है। लेकिन अगर किसी कंडीशन में काउ काफ को साफ नहीं करती है तो उस कंडीशन में, जैसे कि ठंड के टाइम के मौसम में, हमें एक सूखे कपड़े से काफ की बॉडी को साफ कर देना चाहिए। जब किसी कंडीशन में काफ ब्रीथिंग नहीं कर पाता है तब उस टाइम हमें artificial alternate compression and relaxation provide करना चाहिए ताकि काफ की ब्रीथिंग रेट नॉर्मल हो सके। नेक्स्ट पॉइंट है कि जब काफ काउ के पेट में होता है तब वो नेवल से कनेक्टेड होता है, तो जब काफ का बर्थ होता है उसके नेवल को हमें बॉडी से दो से लेकर पाँच सेंटीमीटर तक दूर से कट कर देना चाहिए और जिस जगह पर कट लगाया जाता है उस जगह पर आयोडीन या फिर बोरिक एसिड जैसे एंटीसेप्टिक्स को यूज़ करना चाहिए ताकि उस जगह पर जर्म्स ग्रोथ ना करें और उसे किसी टाइप का इन्फेक्शन ना हो।
नेक्स्ट पॉइंट है कि काफ का बर्थ वेट हमें रिकॉर्ड कर लेना चाहिए ताकि हमें उसका वेट गेन और लॉस का पता लग सके। The next point, cow udder को क्लोरीन सॉल्यूशन से साफ कर देना चाहिए ताकि काफ जब मिल्क Feeding करे तब बैक्टीरिया उसे इन्फेक्ट ना करे। और काऊ का जो फर्स्ट मिल्क होता है उसे कोलेस्ट्रम बोलते हैं, उसे काऊ को प्रोवाइड करना चाहिए क्योंकि उसमें एंटीबॉडीज़ और इम्यूनोग्लोबिन्स होते हैं जिससे काफ को इम्यूनिटी मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट है कि जब काफ का बर्थ होता है तब यदि वो वन आवर में नहीं खड़ी हो पाती है तब उसे नर्स को बुला लेना चाहिए क्योंकि वो एक वीक काफ होता है और उसका ट्रीटमेंट कराना इम्पॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि नॉर्मल और हेल्दी काफ को दिन में दो बार मिल्क प्रोवाइड करना चाहिए और अगर काफ वीक है तब उसे दिन में तीन बार Feeding करानी चाहिए। काफ के बर्थ के बाद उसे तीन दिन तक कोलेस्ट्रम प्रोवाइड करना चाहिए। कोलेस्ट्रम एक थिक विस्कस फ्लूइड मिल्क होता है जिसके अंदर हाई अमाउंट में विटामिन ए और प्रोटीन्स मिलते हैं। नॉर्मल काफ को हमें दिन में दो बार Feeding करानी चाहिए और वीक काफ को दिन में तीन बार Feeding करानी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि जब काफ वन मंथ का हो जाता है तब हमें उसे स्टार्टर देना चाहिए। और नेक्स्ट पॉइंट है कि चार महीने बाद हमें काफ को अच्छी क्वालिटी का फोडर और हे प्रोवाइड करना चाहिए। मीन्स जब काफ चार महीने का हो जाता है तब उसे हरी घास और चारा देना चाहिए। सो, ये हमने सीखा कि काफ की केयरिंग और मैनेजमेंट कैसी करनी चाहिए। The next topic is feeding and management of heifers. Heifer क्या होता है ये हमने फर्स्ट लेक्चर में सीखा था। हेफर सिक्स मंथ से अबोव की फीमेल काउ को बोला जाता है। सो, अब हम समझते हैं कि हेफर्स की Feeding हैबिट और मैनेजमेंट कैसा होना चाहिए। फर्स्ट पॉइंट है कि अगर हम हेफर की अच्छे से केयरिंग करें और अच्छी Feeding हैबिट प्रोवाइड करें तो हेफर हेल्दी काफ को बर्थ देगा और डेयरी प्रोडक्शन भी अच्छे से होगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि हेफर को सफिशिएंट अमाउंट में डाइट प्रोवाइड करनी चाहिए जिससे हेफर की ग्रोथ और डेवलपमेंट भी सही हो। यंग हेफर को प्रोटीन ज़्यादा प्रोवाइड करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि ज़्यादातर हेफर की ग्रोथ और डेवलपमेंट का मेन रीज़न होता है चारा। हेफर की ग्रोथ डिपेंड्स करती है उनके Feeding हैबिट पर।
नेक्स्ट पॉइंट है कि हेफर को रखने के लिए ड्राई और ओपन शेल्टर होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि ब्रीडिंग के लिए हेफर की साइज़ उनके एज से ज़्यादा मैटर करती है। अंडर साइज एनिमल की ब्रीडिंग करना इतना प्रॉफिटेबल नहीं होता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि हेफर को कैल्विंग से पहले सिक्स टू एट वीक्स तक सेपरेट शेड में रखा जाता है, दूसरे एनिमल से अलग। नेक्स्ट पॉइंट है कि हेफर की प्रॉपर ग्रोथ के लिए सही मेंटेनेंस और केयरिंग करना ज़रूरी है। नेक्स्ट पॉइंट, प्रॉपर हेल्थ के लिए हाउस शेल्टर साफ होना चाहिए, साफ पानी और बैलेंस्ड Feeding और कॉमन डिजीज़ के लिए बेसिक प्रिवेंशंस रखने चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि पीरियोडिकली हेफर की हेल्थ चेकअप और प्रोग्रेस चेक करनी चाहिए। इसके बाद लास्ट पॉइंट है कि जब कभी कोई एनिमल्स कॉमन बिहेवियर शो नहीं करता है तब उसे उसके ग्रुप से अलग अलग शेड में रख देना चाहिए ताकि दूसरे एनिमल्स उसके साथ मिसबिहेव ना करें। The next topic is care and management of milking animals. Milking cows का कैसे केयर और मैनेजमेंट करनी चाहिए समझते हैं। फर्स्ट पॉइंट है कि हाई लैक्टेशन के लिए मिल्च एनिमल को प्रॉपरली फेड कराना चाहिए और उनकी केयर और मैनेजमेंट प्रॉपर होना चाहिए। काउ को प्रॉपर अमाउंट में फॉरेज और हे प्रोवाइड करना चाहिए ताकि उनकी बॉडी की जो रिक्वायरमेंट्स होती है वो पूरी फुलफिल हो सके। नेक्स्ट पॉइंट है कि कभी भी एनिमल्स को गुस्से से या फिर उनसे गंदा बिहेवियर नहीं करना चाहिए। उनके साथ हमेशा शांत और सरल व्यवहार रखना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि अगर काउ की केयरिंग और Feeding अच्छे से करी जाए तो काउ कैल्विंग के 16 डेज बाद ही नेक्स्ट हीटिंग के लिए रेडी हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है कि एनिमल्स की कैल्विंग के बीच में जितना कम इंटरवल होता है एनिमल उतना ज़्यादा एफिशिएंटली मिल्क प्रोड्यूस करता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि काउ के ब्रीडिंग और कैल्विंग पीरियड को प्रॉपर रिकॉर्ड करना चाहिए। अगर हम ऐसा करते हैं तो काउ रेगुलरली पूरे साल मिल्क प्रोड्यूस करती रहेगी। नेक्स्ट पॉइंट, सभी एनिमल्स की Feeding हैबिट का रिकॉर्ड मेंटेनेंस करना चाहिए ताकि सभी एनिमल्स को उनकी नीड के अकॉर्डिंग डाइट मिल सके। नेक्स्ट पॉइंट, काउ की Feeding हैबिट रेगुलरली चेक करनी चाहिए। मिल्किंग के टाइम कंसंट्रेट प्रोवाइड करना चाहिए और मिल्किंग के बाद रफेज देना चाहिए। The next topic is care and management of dry cows. Dry cows उन्हें बोला जाता है जो नेक्स्ट कैल्विंग से दो से ढाई महीने पहले मिल्क नहीं देती है।
उस टाइम हमें काऊ की केयरिंग और मैनेजमेंट अच्छे से करनी चाहिए ताकि काऊ नेक्स्ट प्रेगनेंसी के लिए प्रिपरेशन कर सके। इसीलिए काऊ दो से तीन महीने के लिए ड्राई पीरियड में चली जाती है। सो, अब हम समझते हैं कि ड्राई काउस का रीज़न क्या होता है। फर्स्ट पॉइंट है कि काऊ फर्स्ट कैल्विंग के बाद ड्राई पीरियड को फॉलो करती है ताकि उसकी मिल्क सिक्रेटरी ऑर्गन को रेस्ट मिल सके। सेकंड पॉइंट, काऊ को नेक्स्ट कैल्विन के लिए प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स मिल सके ताकि वो फीटस डेवलप कर सके और मिल्क प्रोड्यूस करे तो न्यूट्रिएंट यूटिलाइज ना हो। थर्ड पॉइंट है कि काऊ ड्राई पीरियड को इसीलिए फॉलो करती है ताकि उसकी बॉडी के मिनरल्स स्टोर हो सके और मिल्क प्रोडक्शन में वो डिप्लीट ना हो। फोर्थ पॉइंट है कि काऊ नेक्स्ट कैल्विंग से पहले उसकी बॉडी में एनर्जी और बॉडी फैट स्टोर कर सके। The next topic is methods of drying of cow. First type है incomplete milking. Dry off period start होने के बाद मिल्किंग कुछ दिनों तक रुकती नहीं है कम्प्लीटली। धीरे धीरे मिल्किंग कुछ कुछ लीटर्स कम होती है और फाइनली मिल्किंग स्टॉप हो जाती है कुछ एनिमल्स में। सेकेंड मेथड है कि इंटरमीडिएट मिल्किंग। जिस काऊ का ड्राई ऑफ पीरियड होने वाला होता है वो कुछ टाइम तक दिन में एक बार मिल्क प्रोवाइड करती है, फिर एक दिन छोड़कर एक दिन और फाइनली उसकी मिल्किंग स्टॉप हो जाती है। थर्ड मेथड है कंप्लीट सेशन। इस मेथड में काऊ के अडर में जब मिल्क पूरी तरीके से फिल हो जाता है और प्रेशर इंक्रीज होता रहता है, जिसके वजह से मिल्क सिक्रेशन स्टॉप हो जाता है और ग्लैंड उस मिल्क को एब्जॉर्ब कर लेती है और ड्राई पीरियड स्टार्ट हो जाता है। सो, ये थे ड्राई ऑफ के तीन methods. The next topic is care and management of pregnant animal. Pregnant animal की केयरिंग और मैनेजमेंट प्रैक्टिस अच्छी होनी चाहिए ताकि वो हेल्दी काफ को बर्थ दे सके और लैक्टेशन के टाइम मिल्क प्रोडक्शन ज़्यादा कर सके। नेक्स्ट पॉइंट है कि प्रेग्नेंट एनिमल को 1.25 केजी से 1.75 केजी तक कंसंट्रेट प्रोवाइड करना चाहिए और सही क्वालिटी का फोडर प्रोवाइड करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि प्रेग्नेंट एनिमल को अदर एनिमल्स के साथ सेम शेल्टर में नहीं रखना चाहिए, उससे हाई रिस्क होते हैं, इवन काऊ का एबॉर्शन भी हो सकता है और उससे काऊ को डिजीजेस भी हो सकती है।
नेक्स्ट पॉइंट है कि प्रेग्नेंट काउ को नॉर्मल एक्सरसाइज देनी चाहिए ताकि उसकी कैल्विंग नॉर्मल हो सके। नेक्स्ट पॉइंट, प्रेग्नेंट एनिमल का ध्यान रखना चाहिए ताकि वो अदर एनिमल के साथ फाइट ना करे और कोई डॉग्स या फिर दूसरे एनिमल्स उसे परेशान ना करे। नेक्स्ट पॉइंट, अगर एक्यूरेट ब्रीडिंग डेट पता हो तब काउ तब उस कंडीशन में हमें एक्सपेक्टेड कैल्विंग डेट को कैलकुलेट कर लेना चाहिए ताकि उसे वन टू टू वीक पहले ही पार्चुरेशन पेन में शिफ्ट कर देना चाहिए जहां पर काउ बर्थ देती है। नेक्स्ट पॉइंट है कि पार्चुरेशन पेन क्लीन होना चाहिए और प्रॉपर फ्रेश जगह होनी चाहिए सोने के लिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि गेस्टेशन पीरियड के लास्ट डेज में पार्चुरेशन से एट वीक्स पहले तक काउस को वन के जी एक्स्ट्रा कंसंट्रेट प्रोवाइड करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि काउ की डिलीवरी सिम्टम्स नोटिस करने चाहिए, जैसे कि एक्सटर्नल जेनिटेलिया का स्वेल होना या फिर अडर्स का स्वेल होना, और मेजोरिटी ऑफ काउस नॉर्मली बिना कोई हेल्प के डिलीवरी कर देते हैं, लेकिन अगर कोई डिफ़िकल्टी होती है पार्चुरेशन में तब वेटनरी डॉक्टर से हेल्प लेनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि पार्चुरेशन होने के बाद एक्सटर्नल जेनिटेलिया को क्लीन और वेट क्लोथ से साफ कर देना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि पार्चुरेशन के दो से चार घंटे बाद प्लेसेंटा ब्रेक हो जाता है नॉर्मली, लेकिन अगर किसी कंडीशन में ब्रेक नहीं होता है तब हमें वेटनरी डॉक्टर की हेल्प लेनी चाहिए। So the last topic of the lecture is care and management of breeding bull. Successful breeding के लिए ब्रीडिंग बुल की प्रॉपर केयरिंग और मैनेजमेंट प्रोवाइड करना चाहिए। इसके कुछ बेसिक स्टेप्स होती है, समझते हैं। The first is selection. यही सही ब्रीडिंग बुल को सेलेक्ट करना मेन टास्क होता है। The second step is feeding. Breeding bull को बैलेंस डाइट होनी चाहिए, प्रॉपर अमाउंट में एनर्जी, प्रोटीन, मिनरल और विटामिन्स प्रोवाइड करने चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि मैच्योर बुल को गुड फ्लैश प्रोवाइड करना चाहिए, लेकिन ओवरफैट नहीं देना चाहिए और सफिशिएंट अमाउंट में हे, फूडर, कंसंट्रेट उनके बॉडी वेट के अकॉर्डिंग प्रोवाइड करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि अगर ब्रीडिंग काफ को सही अमाउंट में बैलेंस डाइट दी जाए तो यंग एज में सेक्सुअली मैच्योर हो जाता है bull. The third step is housing. Breeding bull को सेपरेट शेल्टर प्रोवाइड करना चाहिए जिसकी डायमेंशन होती है 15 बाय 10 इंच। नेक्स्ट पॉइंट है कि शेल्टर क्लीन होना चाहिए और उसमें इनफ स्पेस होना चाहिए ताकि फ्रीली बुल मूव कर सके।
नेक्स्ट पॉइंट है कि शेल्टर में Feeding और वाटरिंग फैसिलिटी अच्छी होनी चाहिए। फोर्थ स्टेप है एक्सरसाइज। बुल को नॉर्मल एपेटाइट और हेल्दी फूड प्रोवाइड करना चाहिए। जो बुल ज़्यादा एक्सरसाइज करता है उनका इजैक्यूलेशन अमाउंट ज़्यादा होता है और स्पर्म क्वांटिटी भी ज़्यादा होती है। So this all lecture is about care and management of animals. Thanks for watching. Please like, subscribe and share.